Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे BRICS Currency को लेके। जैसे हम लोग को पता था कि रशिया के कजान में अभी brics चल रहा था, डिफरेंट जो लीडर्स है, जो ग्लोबल लीडर्स है, वो अपने तरफ से इस brics समिट में जाके पार्टिसिपेट किए। तो अचानक से देखा गया जो होस्ट कंट्री है मतलब रशिया, उनके जो हेड है मतलब पुतिन, अपने हाथ में एक नोट लेके घूम रहा है। हर कोई और जो नोट है उसमें बहुत इंटरेस्टेड है। अगर पुतिन के हाथ में कुछ होगा तो नो डाउट दुनिया में हर कोई इंटरेस्टेड होगा कि भाई पुतिन के हाथ में क्या है, और पुतिन वो जो नोट है वो हर किसी को शो कर रहा था। एग्जैक्टली इसको देखने से पता चलता है ये एक नोट है जो अगर BRICS Currency इन फ्यूचर में कंस्ट्रक्ट किया जाएगा तो ये BRICS Currency का जो नोट अगर आता है at that point of time, ये नोट वैसे हो सकता है। एग्जैक्टली दुनिया सोचेगा कि भाई पुतिन ने अपने तरफ से जो BRICS Currency है उस पर चुपचाप काम कर लिया है, ये सारा दुनिया के मतलब जो भी brics के मेंबर है वो लोग अपने तरफ से इसमें काम किया है, और यही काम करने के बाद आगे जाके उन्होंने ये जो नोट है वो निकाला है। और हो सकता है कि पुतिन इस बार के जो brics सम्मेलन हो रहा था रशिया में उसी में इसको इनोग्रेट करने जा रहा है, या फिर BRICS Currency का स्टार्टिंग है। मगर देखा जाए तो एग्जैक्टली ये ऐसा कुछ नहीं है। BRICS Currency आने में अभी बहुत साल का देरी है, या फिर आएगा या नहीं आएगा उसमें भी कोई श्योरिटी नहीं है। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ ये मैं आपको आगे जाके बताता हूँ। ऑन द अदर साइड ये जो नोट है, ये नोट इसी समिट में कि कोई कंट्री का जो हेड है वो पुतिन को गिफ्ट किया था कि भाई आप एक बार इसमें ध्यान दीजिए एग्जैक्टली ये नोट क्या है। ये नोट का अगर रेप्लिका हम लोग देखें, बहुत महीने पहले से ही हम लोग को ये इंटरनेट पे अवेलेबल है। इंटरनेट में जो नोट का डिज़ाइन है वो हम लोग को मिल रहा था, और यही नोट कोई बना के पुतिन के हाथ में दे दिया। और पुतिन ने अपने तरफ से कहा कि देखो भाई, हम लोग तो brics में ऑब्वियसली सीरियस है, मगर BRICS Currency को लेकर दूसरा कंट्री भी कितना सीरियस है, वो लोग अपने तरफ से ये जो नोट है ये बना के लाया है। ये एक एग्जैक्टली हंड्रेड यूनिट, हंड्रेड यूनिट इसीलिए कहूँगा कि एग्जैक्टली BRICS Currency को आगे क्या बोला जाएगा वो कम्प्लीटली डिपेंड करता है। तो ये एक हंड्रेड यूनिट का नोट है, अगर आप चाहे तो आप इंटरनेट में जाके देख सकते हैं। और इस नोट के जो फ्रंट साइड है उसमें पांच जो brics मेंबर्स है, जो प्राइमरी brics मेंबर्स है, उन लोगों का फ्लैग और उन लोगों का कंट्री का कोई मोन्यूमेंट या फिर ऐसा कोई रिप्रेजेंटेटिव फोटो उन्होंने डाला गया है जो कंट्री को डिफाइन करते हैं। On the other side back में जो है डिफरेंट अदर कंट्रीज या फिर जो अदर मेंबर्स है brics का, उसका फ्लैग और उन लोगों का भी सेम कंट्री का कोई मोन्यूमेंट को डाला गया है। अब अगर देखा जाए तो ये नोट का जो डिजाइन है ये बहुत कुछ डिफाइन करता है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम लोग फ्रंट साइड को ही देखें तो इसमें अगर आप देखें तो इंडिया के तरफ से इंडिया का फ्लैग डाला गया है। On the other side India के तरफ से जो मोन्यूमेंट वहां डाला गया है वो है आपका ताजमहल। अगर आप Social media में फॉलो करते हैं तो इसको लेके भी बहुत मतलब चर्चा हुआ है कि भाई इंडिया के तरफ से कुछ भी डाल दो, ताजमहल मत डालो, इंडिया का बहुत सारा मॉन्यूमेंट्स है, बहुत कुछ है इंडिया में, बहुत सारा अगर आप देखें इंडिया को, मतलब ऐसा बहुत सारे बिल्डिंग्स है जो इंडिया को रिप्रेजेंट करते हैं, वो डालो, आगे जाके ताजमहल इसमें डालना नहीं चाहिए। अब जब BRICS Currency ऑफिशियली आएगा, हो सकता है कि तब इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से इसको रिप्लेस करके कुछ और भी सिलेक्ट किया जाएगा। कंप्लीटली डिपेंड करता है इन फ्यूचर के ऊपर और उस टाइम गवर्नमेंट में कौन रहेगा और उन लोगों का क्या सोच है, उन लोगों का क्या पसंद होगा। On the other side Putin जब ये नोट दुनिया के ग्लोबल लीडर से उन लोगों को शो कर रहा था, तब हर कोई एकदम हैरान था कि भाई पुतिन क्या अभी फिर से BRICS Currency को लॉन्च करने वाला है, हम लोग को तो पास में ऐसा कुछ बात नहीं हुआ, इतना कैसे काम हो सकता है BRICS Currency में अचानक। तो अगर देखिए प्रेजेंटली BRICS Currency इतना जल्दी आने वाला नहीं है, होपफुली आने वाले तीन चार साल में तो BRICS Currency आएगा नहीं। हो सकता है कोई brics का डिजिटल करेंसी इन फ्यूचर मतलब चार पाँच साल के बाद लॉन्च करे, मगर फिर भी एक क्वेश्चन अराइज करता है कि अगर BRICS Currency आता है तो at that point of time दुनिया के जो कंट्रीज है, मतलब जो brics के मेंबर्स वो कैसे इसको ऑपरेट करे। अगर हम लोग पास्ट में जाकर दुनिया में देखें, डिफरेंट बहुत सारे ऐसे कंट्रीज भी है जो लोग अपने तरफ से दो करेंसी यूज करता है, या फिर करेंसी का अगर यूसेज देखें तो हम लोग दो तरह से होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम लोग यूरोप को देख ले, यूरोप में बहुत सारे कंट्रीज है जो लोग मिल के एग्जैक्टली एक करेंसी फॉर्म किया था बहुत पहले, जो यूरो नाम से जाना जाता है। आज के डेट में भी आपको यूरो पता है। डिफरेंट कंट्री जैसे लाइक फ्रांस हो या जर्मनी हो, वो लोग अपने तरफ से अपना जो करेंसी है उसको हटा के अभी वो लोग अपने पर्सनल यूज मतलब कंट्री के अंदर यूज करने में भी वो लोग यूरो यूज कर रहे हैं। ऑन द अदर साइड जब ग्लोबल ट्रेड होता है, मतलब एक दूसरे के साथ ट्रेड करते हैं या फिर दूसरा कंट्री के साथ भी ट्रेड करते हैं, तब यूरो जो करेंसी है वो यूज किया जाता है। तो इसको देख के हम लोग क्या सोचे कि इन फ्यूचर एक ऐसा टाइम आएगा जब इंडिया में instead of Indian national rupee BRICS currency use होगा। हम लोग को नहीं लगता कि ये इतना जल्दी आने वाला है। On the other side India के साथ अगर आप देखें, चाइना भी है, इंडिया के साथ ब्राजील भी है, रशिया भी है, तो बहुत सारा कंट्री है जो लोग अपना जो करेंसी इतना जल्दी रिप्लेस करने वाले नहीं है। हो सकता है कि इन फ्यूचर जब BRICS Currency लॉन्च करेगा उसके बाद ये जो करेंसी है, ये करेंसी सिर्फ इंडियन गवर्नमेंट अपने तरफ से जब भी कोई कंट्री के साथ ट्रेड होगा, सोचिए कि आज रशिया के साथ ट्रेड हो रहा है, at that point of time Indian government अपने तरफ से वो करेंसी को यूज करे ट्रेड करने के लिए, या फिर चाइना के साथ, या फिर brics में जो जो कंट्रीज है उन लोगों के साथ जब ट्रेड होगा at that point of time BRICS currency use करेगा। मुझे नहीं लगता कि चाइना इतना जल्दी अपना जो यॉन है, मतलब चाइना का जो करेंसी है उसको हटा के वो लोग अलाउ करेगा कि भाई हम लोग के कंट्री में आप लोग एक काम करो, BRICS Currency यूज करो और यॉन का जो यूसेज है वो हम लोग धीरे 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 घटा रहे हैं। तो ये एग्जैक्टली डिपेंड करता है टाइम के ऊपर। टाइम जब आएगा BRICS Currency लॉन्च करेगा उसके बाद कैसे BRICS Currency को यूज किया जाएगा। इसके अलावा भी एक बहुत मेजर फैक्टर है कि आगे जाके यूएस इसको लेके क्या करेगा, क्योंकि प्रेजेंटली हम लोग को पता है कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो डी डॉलराइजेशन के कंप्लीटली अगेंस्ट में है और होपफुली उन्होंने ने भी ये वीडियो देखा है, उनको गुस्सा भी आया होगा। अब उनके पास अभी पावर कंप्लीट नहीं है, जब वो प्रेसिडेंट अगर बनते हैं at that point of time वो BRICS Currency को कैसे लेते हैं, ये भी एक मेजर फैक्टर है जो हम लोग को आगे देखने को मिलेगा। तो प्रेजेंटली अगर हम लोग जो BRICS Currency है एग्जैक्टली जो नोट बना हुआ है, जो कॉन्सेप्ट नोट बना है, उसको अगर हम लोग देखें उसके बैक साइड में हम लोग देखते हैं कि अर्जेंटीना का फ्लैग है।
अगर प्रेजेंटली हम लोग देखें अर्जेंटीना जो है ये प्रो यूएस है और अर्जेंटीना का कहना है कि भाई हम लोग brics में शामिल नहीं होंगे, तो बेकार में ये फैक्ट डाला गया है। हो सकता है कि डिफरेंट और भी कंट्रीज है जो लोग आगे अपने तरफ से बोले कि भाई हम लोग brics में शामिल नहीं हुए, ऑन द अदर साइड उन लोगों के जो फ्लैग है वो हम लोग को ये जो कॉन्सेप्ट नोट है इसमें देखने को मिलता है। तो नो डाउट ये जो नोट का डिजाइन है ये ऑब्वियसली ये ऐसा नहीं बनेगा BRICS currency. आगे जब BRICS currency डिजाइन होगा तब हम लोग को और भी कुछ अलग देखने को मिलेगा। जैसे कि हम लोग इंडिया के तरफ से बोले इंडिया कभी भी नहीं जाएगा कि वहाँ ताजमहल का पिक्चर हो, इसको लेकर भी बहुत सारा प्रोटेस्ट है। इसके अलावा जो जो कंट्रीज के फ्लैग और बैक साइड में वो कंट्रीज भी नहीं रह सकते, दूसरा कोई कंट्री और भी brics में ऐड हो सकता है जिन लोगों का करेंसी या फिर जिन लोगों का जो लोग चाहेगा कि भाई हम लोग का कंट्री का जो फ्लैग है ऑब्वियसली BRICS currency में हो। अगर प्रेजेंटली रशिया के पास सबसे मेजर जो इशू है वो BRICS currency नहीं है, इसके बड़ा इशू है रशिया का एग्जैक्टली स्विफ्ट। जैसे कि हम लोग को पता है कि ऑल ओवर वर्ल्ड में जो ट्रेड होता है वो स्विफ्ट के थ्रू होता है। मतलब अगर आपको कोई इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन करना है, सोचिए कि आपके दोस्त कोई दूसरा कंट्री में रह रहा है, at that point of time उसको पैसा भेजना है, फिर वो आपको पैसा भेजता है तो स्विफ्ट के थ्रू भेजा जाता है। रशिया के ऊपर सैंक्शंस के वजह से रशिया को स्विफ्ट से बाहर कर दिया गया है, जिसके वजह से रशिया को बहुत सारा प्रॉब्लम हो रहा है ट्रेड को लेकर। On the other side US कभी भी नहीं चाहेगा कि रशिया को फिर से स्विफ्ट में ऐड करने का। तो मेजर जो रशिया के पास अभी इशू है करेंसी रिलेटेड इशू, वो है अपने तरफ से एक ऑल्टरनेटिव ग्रो करने का जो स्विफ्ट के जैसा काम करे या फिर स्विफ्ट को रिप्लेस करे, जिससे आगे जाके रशिया का जो ट्रेड का इशू है वो कुछ हद तक रिजॉल्व होगा। On the other side other जो कंट्रीज है, जैसे कि जो रशिया के सपोर्टर है या फिर जो रशिया के दोस्त है, उन लोगों को भी हेल्प होगा रशिया के साथ ट्रेड करने के लिए। तो नो डाउट रशिया ने अपने तरफ से बहुत पहले इस पे काम शुरू कर दिया होगा, मगर रशिया भी ये पब्लिक नहीं करेगा। जब ये काम कंप्लीट होगा हो सकता है रशिया तब जाके पब्लिक करे। अगर स्विफ्ट के ऑल्टरनेट में कोई सोल्यूशन रशिया को मिल जाता है, वो सोल्यूशन ग्लोबली काम करना शुरू कर देता है और ठीक से रन कर जाता है, at that point of time Russia अपना नेक्स्ट लेवल BRICS currency को लेकर सोच सकता है। मगर अभी अगर BRICS currency पे रशिया काम करेगा तो नो डाउट रशिया के ऊपर बहुत सारा प्रेशर क्रिएट होगा। एक तो है अगर डी डॉलराइजेशन का जो प्रेशर है वो, दूसरा है BRICS currency को आगे जाके बहुत सारा कंट्री हो सकता है कि अपने तरफ से अलाउ नहीं करे। तीसरा है रशिया के पास अगर रशिया के साथ ट्रेड नहीं होगा, ये रशिया इजीली ट्रेड नहीं कर पाएगा, तब दुनिया में बहुत सारा प्रॉब्लम रशिया के लिए और भी वेट कर रहा है जो आगे जाके रशिया को देखने मिलेगा। तो इसीलिए पुतिन अभी कभी भी नहीं चाहेगा अपने तरफ से ये जो BRICS currency है इसको लॉन्च करना। पुतिन हो सकता है कि इस पे वर्कआउट कर रहे हैं, हो सकता है कि brics का जो ग्रुप है या फिर brics का जो मेंबर्स है वो लोग अपने तरफ से वर्कआउट कर रहे हैं, इसको लेकर बात चल रही है, मगर ये आने में एटलीस्ट तीन से चार साल का टाइम लगेगा। अगर उसके बाद ये सारा जो brics का संगठन के मेंबर वो लोग चाहते हैं तभी ये आएगा। ऑन द अदर साइड एक और भी क्वेश्चन अराइज होता है कि भाई इनमें अगर देखा जाए brics में सबसे बड़ा जो इकोनॉमी है वो है चाइना का, तो चाइना एग्जैक्टली इसको कैसे लेगा? क्या चाइना अपना यॉन के बद, मतलब बदले BRICS currency को ज़्यादा प्रमोट करने का कोशिश करेगा या वो उसको सपोर्ट करेगा? ये भी एक मेजर फैक्टर है। जबकि आज के डेट में अगर देखा जाए चाइनीज इकोनॉमी का जो ग्रोथ है वो स्लो हो रहा है, इकोनॉमिकल बहुत सारा प्रॉब्लम चल रहा है, बैंकिंग सेक्टर में इशू है, इसके अलावा रियल एस्टेट सेक्टर में इशू है, तो बहुत सारा ऐसा कुछ आगे हम लोग को जानने को मिलेगा रिगार्डिंग BRICS currency.
इसके अलावा भी अगर स्विफ्ट के ऑल्टरनेट में रशिया कुछ लॉन्च करता है या फिर ये अगर जो सिस्टम लॉन्च होगा वो सिस्टम अगर काम करने लगता है तो नो डाउट आगे जाके हम लोग उम्मीद कर सकते हैं जो BRICS Currency के बारे में बात हो रहा था इतना सालों से, वो करेंसी हम लोग को जल्दी देखने को मिले। On the other side US का क्या मूवमेंट रहेगा, एक और मेजर फैक्टर है यूएस का इलेक्शन, उसमें कौन जीतता है, वो कैसे लेता है, उसका आगे जाके रिस्पॉन्स कैसे रहेगा। जैसे कि अगर हम लोग ट्रंप को ले ले, वो कहता है कि भाई हम लोगों को उतना रशिया से प्रॉब्लम नहीं है। On the other side Kamala Harris को या फिर कमला हैरिस का पार्टी को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है रशिया से। On the other side Trump जैसे बोल रहे हैं कि भाई हम लोग डी डॉलराइजेशन को हम लोग कुछ मतलब इतना ईजी नहीं लेंगे, हम लोग उसके अगेंस्ट में खड़े रहेंगे। तो ऐसे बहुत सारा फैक्टर्स है जो एग्जैक्टली क्लियर होगा हम लोगों को टाइम के साथ साथ। होपफुली ये वीडियो आपको अच्छा लगा और होपफुली ये जो नोट का डिजाइन है ये आपको कैसा लगा ये प्लीज कमेंट कीजिएगा। नोट का डिजाइन अगर आपको अच्छा लगता है या फिर इसमें कुछ चेंजेस आपको लगता है कि भाई अगर इन फ्यूचर जब आता है कुछ चेंजेस करना है तो कमेंट करके बताइए, क्योंकि उससे पता चलता है कि एग्जैक्टली आप हम लोग का इंडिया का कोई मैटर को लेकर या फिर इंडिया जो brics में रिप्रेजेंट किया है उसको लेकर कितना सीरियस है। ऑन द अदर साइड मैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस बनाता रहता हूँ। अगर आप चाहे तो मेरा YouTube channel that is Atanu Paul, A T A N U space P O L में जाकर सब्सक्राइब कर सकते हैं। डिफरेंट टॉपिक में डिफरेंट इंटरेस्टिंग वीडियो आपको हर रोज मिलता है। जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा आपके लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ शेयर कीजिए, क्योंकि इससे क्या होता है आपका जो टेस्ट है एग्जैक्टली आपको क्या देखना अच्छा लगता है वो उन तक पहुंचता है। ऑन द अदर साइड हम लोग जैसे जो क्रिएटर है, हम लोग का जो रोजी रोटी है वो भी चलता रहता है। जब भी चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं जो बेल आइकन है उसमें क्लिक कर दीजिएगा। वीडियो है डिफरेंट टाइम में आता रहता है, जब भी आएगा आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा और आप देख पाएंगे वीडियो एक नया टॉपिक पे। तो ये वीडियो देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद।